तो आज के वीडियो का टॉपिक ये है कि हमने बताया था कि CSC lite version CSC लाएगा और इसका जो मैं हमने दिखाया था तो इसका आईडी पासवर्ड हमें मिला नहीं। एक्चुअली जो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर ने एप्लीकेशन फॉर्म दिया था उसको हमने फिल किया था, लेकिन आईडी पासवर्ड आया नहीं। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से कांटेक्ट करने के बाद पता चला कि अगर आईडी पासवर्ड नहीं आता है तो आपके आईडी के पहले जीरो वन लगाइए, मतलब आपका जो सीएससी आईडी है उससे पहले जीरो वन लगा के देखिए, अगर आपका पासवर्ड रिसेंड हो रही है, ओटीपी आपके पास आ रही है, मतलब आपका आईडी बन चुका है। जब आप हम यहाँ से रिसेंड करते हैं, सेंड ओटीपी करने के बाद ओटीपी वेरीफाई करते हैं, इसका बाद आईडी और पासवर्ड दोनों आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे आ जाएगा। तो सीएससी आईडी से पहले जीरो वन लगाना है और जो आईडी और पासवर्ड आता है उसको आपको यहाँ पर लॉगिन करके आपका यूक्यूआईसी करनी है। तो ईक्यूआईसी मैंने कर दिया है। ईक्यूआईसी का वीडियो मैं नहीं बना रहा हूँ क्योंकि उसमें पर्सनल इन्फॉर्मेशन होता है, इतना हाइड करना पॉसिबल नहीं होता है। तो ईक्यूआईसी जो है वेब से आप करने की कोशिश मत कीजिएगा, वेब से ईक्यूआईसी होगा भी नहीं। आप नॉर्मली मोबाइल एप्लीकेशन से ही ईक्यूआईसी आपको करना होगा। ईक्यूआईसी करने के बाद आपको कितना टाइम लगेगा, सीएससी का सर्विस सबको पता है कितना टाइम लगता है। बहुत सारे इनको बहुत टाइम चाहिए क्योंकि बहुत सारे है ना, बहुत सारे वीएलई है तो फ्री में आईडी देता है, बाद में तो बहुत सारे चार्जेस लगता है, लेकिन पहले तो आईडी फ्री में प्रोवाइड करता है ना। इसके बाद जो भी सर्विस लोगे चार्जेस पे करके आपको एक्टिव करनी होगी। लेकिन सीएससी का जो DigiPay लाइव है, लाइट है, लाइट वर्जन, इसमें कोई चार्जेस नहीं है। आप सिंपली इसमें जो है आपका जो सीएससी आईडी है आप अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को बता सकते हो, और अगर डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से कांटेक्ट ना हो पाए तो आप सीएससी के जो वीएलई का ग्रुप होता है डिस्ट्रिक्ट का, उसमें आप ज्वाइन हो जाइए। उसमें एप्लीकेशन फॉर्म प्रोवाइड करेगा, गूगल फॉर्म या कुछ भी फॉर्म आपको प्रोवाइड करेगी, तो उसमें आपको फिलअप करना होगा। इसके बाद आपको कम से कम सात से दस दिन टाइम लगेगा। इसके अंदर इसके बाद आपको आईडी पासवर्ड आ जाएगा। ई के करने के बाद भी आपको दो से तीन दिन आपको वेरीफाई करने का टाइम देने होगी। जैसे मैंने ई के किया है आज, तो कम से कम मुझे बोला गया कि दो से तीन दिन टाइम लगेगा, आपका ई के वेरीफाई हो जाएगा। और यहाँ पर जो ट्रांजिशन होगा वो आपका सीएससी में ही काउंट होगी। तो अगर DigiPay Lite में भी आप काम करेंगे तो कोई भी आपको इशू नहीं होगा कि आपका सीएससी आईडी बंद नहीं होगा, क्योंकि कोई भी प्रोडक्ट सीएससी का कोई भी प्रोडक्ट में अगर काम करते हो तो वो सीएससी में काउंट होता है। तो यहाँ से आप माई प्रोफाइल देख सकते हो और पासवर्ड वहाँ से रिसेंड भी कर सकते हो। यहाँ पर रिपोर्ट का बहुत सारे चेंजेस किया गया है और बहुत अच्छा है। जब तक हम इसको यूज़ नहीं कर पाएंगे तो इसका जो है आ, पूरा चीज़ हमें पता नहीं चलेगा, लेकिन जो जो ऑप्शन लगाया है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ऑप्शन लगाया है। और नॉर्मली जो है DigiPay जो सॉफ्टवेयर है उसमें काम करने में बहुत सारे प्रॉब्लम होता है और इसमें बहुत सारे चीज़ें चेंजेस किया गया है और कम से कम इसमें मुझे लगता है कि अच्छा काम होगा।
लेकिन बाकी जब इसका आईडी स्टार्टेड हो जाएगा, कुछ दिन काम करने के बाद, टेस्टिंग करने के बाद हमें पता चलेगा कि CSC लाइट वर्जन में क्या है। देखिए ये जो सॉफ्टवेयर जो भी कंपनी बना रही है, इस कंपनी से कम से कम मैंने चार पाँच साल पहले इस इस टाइप का सॉफ्टवेयर मैंने यूज़ किया हुआ है, तो उसके हिसाब से मुझे इसका नॉलेज है, जितना नॉलेज है उसके हिसाब से ये सॉफ्टवेयर अच्छा है। और इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से आप A E P S, micro A T M use कर सकते हो और इसमें से आप जो है DMT कर सकते हो और बाकी जो प्रोडक्ट है इसमें ऐड होने वाला है, धीरे धीरे ऐड हो जाएगा। तो अभी जो है नॉर्मली जो मुझे एक्चुअली इसका एक चीज़ बहुत आ, मतलब घटिया लगा है, वो बाद में बताता हूँ। पहले इसका रिपोर्ट सिस्टम देखो, सपोर्ट सिस्टम भी बहुत अच्छा है। नॉर्मली सीएससी का सपोर्ट मतलब घटिया होता है, तो यहाँ पर जो जो ऑप्शन लगाया है अगर सारा ऑप्शन सही से काम करेगी तो सी इसमें सपोर्ट अच्छा मिलने वाला है। और नॉर्मली जो है सीएससी का घटिया मैं ये कहता हूँ कि, कि देखिए सीएससी का सपोर्ट सिस्टम जो है बहुत बुरा है, मतलब आपका कोई भी इशू होगा तो उसके लिए आपको बहुत डिले हो जाएगा और सपोर्ट देता ही नहीं है बोल सकते हो, ऑटोमेटिकली जितना सॉल्व हो सके हो जाएगा। और नॉर्मली इसमें वॉलेट दो है, एक है आपका AEPS का वॉलेट, दूसरा DMT का वॉलेट, दो दो वॉलेट लगा हुआ है। अभी आ, तो हाल ही में इसमें कुछ मुझे पता नहीं चल रही है एक्चुअली, जब मेरा आईडी अप्रूवल हो जाएगा और कुछ ट्रांजेक्शन करने के बाद मैं आपको पूरा, पूरा क्लियरली इसका पूरा डिटेल्स बता पाऊंगा। इसमें आप यूपीआई से भी पैसा कलेक्ट कर सकते हो, आ, कोई भी बंदे आपका जो है आपका बारकोड अपने सेंटर पे लगा के आप कोई भी बंदे आपके पास आएगा तो आप उसको वो अगर यूपीआई क्यूआर से पे करेगी तो वो आपके वॉलेट में आ जाएगा। तो ये सारा ऑप्शन ऐड किया गया है। यहाँ पर बैंक अकाउंट है जिसमें आप पे आउट कर सकते हो, जैसे DigiPay में आप पे आउट करते हो, इसमें भी आप AEPS का बैलेंस को आप पे आउट कर सकते हो और AEPS बैलेंस को आप DMT वॉलेट में लाके आप उसको यूज़ कर सकते हो। देखिए जब तक इसका अप्रूवल नहीं होता है उसका पूरा चीज़ मैं बता नहीं पाऊंगा, लेकिन मेरे पास आईडी पासवर्ड आया नहीं, मैंने पासवर्ड फॉरगेट किया तो आईडी पासवर्ड मुझे मिल गया। नॉर्मली ईमेल पे आया नहीं, बोलता है कि ईमेल पे आएगा लेकिन ईमेल पे आया नहीं, लेकिन आईडी पासवर्ड बन गया है। एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किया तो आईडी पासवर्ड हमारा बन चुका है। तो ये है मेन इन्फॉर्मेशन आप लोगों को बताने का। यहाँ पर देखिए ईकेवाईसी सभी को करनी होगी DigiPay Lite में, और ये पूरा लिया पूरा यहाँ पर लिखा हुआ है कि ईकेवाईसी जो है मोबाइल ऐप में स्मूथली चल रही है। मोबाइल ऐप प्ले स्टोर में अभी नहीं मिलेगी, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी या आपका डिस्ट्रिक्ट मैनेजर भी दे देगा, तो मैं फिर भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहाँ से जाके आप जो है एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो अगर आपको चाहिए तो। और नॉर्मली जो है इसमें मैंने आप लोगों को पूरा बताने की कोशिश की है और आगे जाके जब मैं सर्विसेज यूज़ करूँगा तो आपको पूरा डिटेल्स बता दूंगा। और जो मेन प्रॉब्लम है इसमें जो डोमेन यूज़ हुआ है, मुझे यही गलती गलत लगा। सीएससी का अगर ऑफिशियल डोमेन होता तो बेटर होता। यहाँ पर paycsc dot in नाम से है, जियो भी नहीं है, गप नहीं होगा तो मुझे मतलब गवर्नमेंट का प्रोडक्ट अगर जियो भी नहीं होगा तो अच्छा नहीं होता है। फिर भी अगर आगे जाके इसको यूज़ करेंगे तो इसका पूरा डिटेल्स पता चलेगी। तो आज के लिए मेरे इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और एक कमेंट कीजिए, और क्या जानकारी आपको चाहिए आप कमेंट करके मुझे बता सकते हो। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।